नमस्कार दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिटकॉइन प्लस यहाँ पर पूरे Crypto मार्केट में एक तगड़ी गिरावट हमें आज के दिन देखने को मिल रही है। तो सबसे पहली बात, Crypto छूटना नहीं चाहिए। देखो भाई, ऐसा नहीं है कि आप पूरा पोर्टफोलियो सेल करके यहाँ पर जीरो रख कर बैठो और ये सोचो कि बिटकॉइन जब ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर आए तब मैं बाई करूँगा, तो वो बात गलत है। आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर है वहाँ पर भी बाइंग करना पड़ेगा, करंट प्राइस जो बिटकॉइन है वहाँ पर भी बाइंग करना पड़ेगा। ट्वेंटी सेवन से फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर पर बीटीसी आए वहाँ पर भी आपको पार्ट वाइज बाइंग करना पड़ेगा। जो आपको सक्सेस होना है तो Crypto मार्केट में सक्सेस होना है तो पार्ट वाइज बाइंग करना है, पेशेंस रखना है, पूरा बाइंग भी नहीं करना है, पूरा सेल भी नहीं करना है, क्योंकि आपको लगे कि ट्वेंटी पर आए तब मैं बाई करूंगा। हो सके ये लास्ट बॉटम हो, ऐसा भी हो सकता है ये ट्वेंटी सेवन लास्ट बॉटम हो और यहाँ से मार्केट हो जाए बाउंस बैक, कुछ भी हो सकता है। हम हमारे हिसाब से एनालिसिस करते हैं, दूसरे लोग उसके हिसाब से एनालिसिस करते हैं, यूट्यूबर अपने हिसाब से एनालिसिस करते हैं, ट्रेडर अपने हिसाब से एनालिसिस करते हैं। तो देखो भाई, मार्केट को बाउंस बैक कहाँ से मिलेगा वो किसी को पता नहीं होता है, वो ओनली एक एनालिसिस होता है, ओनली एक प्रिडिक्शन होता है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ आप, आप समझ गए होंगे कि पार्ट वाइज आपको बाइंग करना है। Crypto एक मौका दे रहा है, आने वाले टाइम में ए प्राइस पर Crypto मुझे नहीं लगता कि कभी देखने को फिर मिलेगा। तो अभी एक इंडिया का न्यूज़ है, Indian government chief economic adviser ए कह रहे Crypto डेंजर है, मतलब Crypto एक खतरा है। और आपको भी पता है कि इंडिया के लिए तो खतरा ही है, क्योंकि गवर्नमेंट को ये लगता है कि आने वाले टाइम में, अ, बैंकिंग सेक्टर को प्रॉब्लम करेगा, दूसरे काफ़ी सारे सेक्टर को एक Cryptocurrency प्रॉब्लम करने वाला है, क्योंकि ये किसी के काबू में तो है नहीं, नहीं तो गवर्नमेंट के काबू में आएगा तो फिर तो बड़ी प्रॉब्लम वाली बात होगी। आज देखो इंडियन 10 करोड़ इंडियन यूज़र है तो आने वाले टाइम में 100 करोड़ होने में कोई टाइम नहीं लगेगा। तो फिर गोल्ड की जगह सभी लोग बिटकॉइन रखना पसंद करेंगे, तो फिर क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जाएगा बिटकॉइन में। वो खतरा है गवर्नमेंट के लिए, और गवर्नमेंट को ये भी डर लग रहा है कि यहाँ कहीं लोगों का लॉस ना हो जाए, ये हमारा इंडिया का पैसा कहीं बाहर ना चला जाए। इसलिए इसने ये कहा डिसेंट्रलाइज फाइनेंस का रेगुलेशन नहीं होता है तब तक के लिए Cryptocurrency एक खतरा है। अब देखो एक बार यहाँ पर बिटकॉइन को हम पकड़ लेते हैं, मतलब बिटकॉइन का एक बार एनालिसिस कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस 27,550 डॉलर पर अभी ट्रेड कर रहा है, जबकि ये वीडियो शूट हो रहा है। अब देखो 15 मिनट का यहाँ पर कैंडल ओपन किया है, अभी अभी एक डंप लगा था 26,856 डॉलर, वहाँ से इमीडिएटली प्राइस ने एक उछाल हमें देखने को मिला। जैसे कि यहाँ पर बाइंग हुआ है, जैसे ऐसा नहीं है कि बाउंस बैक हो गया है, यहाँ पर बाइंग हुआ है। ये देखो कोई वेल्स का बाइंग भी हो सकता है या तो रिटेल इन्वेस्टर का भी बाइंग हो सकता है। आपको लगता होगा कि मार्केट नीचे जा रहा है, कोई बाई नहीं कर रहा है, ये बात गलत है। यहाँ पर सभी लोग डीसीए ही करते हैं, डॉलर कॉस्ट एवरेज। यहाँ पर वीकली चार्ट देखोगे तो आपको पता चलेगा, जो ग्रीन ग्रीन माहौल दिख रहा है ये बाइंग हुआ है और ये सब कुछ सेलिंग हुआ है। मतलब यहाँ कोई सेलर है तो सामने कोई बायर भी है, बायर अपने प्रॉफिट के लिए ही बाई करता है। लोगों ने 69 पर भी बाइंग किया है। जिस लोगों ने 69,000 ट्वेंटी डॉलर पर बाइंग किया है, वो लोग क्या सोचते होंगे, बिटकॉइन जब एक लाख डॉलर जाएगा तब वो सेलिंग करेंगे। तो देखो भाई, अपना अपना हिसाब से सभी लोगों ने सोचा होता है, अपने अपने हिसाब से बाइंग किया होता है, वो सभी को पता है। और मार्केट का बॉटम हमने दिखाया था ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, तो आपको एक पार्ट वाइज बाइंग करना है और वीकली क्लोजिंग का आपको ध्यान देना है। देखो आज के दिन क्लोजिंग है, मैंने बातचीत किया था प्रीवियस वीडियो में, तो आज ऐसा भी हो सकता है ट्वेंटी नाइन से ऊपर क्लोजिंग दे तो एकदम अच्छी बात है, बट ये ट्वेंटी एट या तो ट्वेंटी एट थाउजेंड से नीचे क्लोज होता है तो फिर खतरे वाली बात है।